और अब खबर विस्तार से बीजेपी महिला सम्मान को लेकर यूपी के हर जिला मुख्यालय में प्रदर्शन करेगी। बीजेपी ने इसके लिए थीम बहू बेटी के सम्मान में बीजेपी मैदान में रखा है। झांसी कार्य समिति में ये तय किया गया है कि party आज यूपी के सभी जिला मुख्यालयों पर एक बार फिर से प्रदर्शन करेगी। ये प्रदर्शन बुलंदशहर में हाईवे पर हुई गैंगरेप की घटना को लेकर किया जाएगा। बता दें कि इससे पहले दयाशंकर सिंह की बहू बेटी पर की गई अभद्र टिप्पणी के खिलाफ बीजेपी ने प्रदर्शन किया था और अब बुलंदशहर गैंगरेप के मामले को लेकर सड़कों पर उतरी है बीजेपी। यहाँ पर वही नारा दिया गया है, बहू बेटी के सम्मान में बीजेपी मैदान में। इस नारे के साथ बीजेपी जिला कार्यालयों में प्रदर्शन कर रही है और यहाँ पर कहीं ना कहीं सरकार को घेरने की पूरी कोशिश है। सभी जिला मुख्यालयों पर प्रदर्शन आज रखा गया है। झांसी में कार्य समिति की बैठक में ये फैसला लिया गया था और उस फैसले का असर आज देखने को मिल रहा है। लखनऊ के अंदर बीजेपी कार्यकर्ता जो है वो अब सड़कों पर लामबंद हो गए हैं। यहाँ पर बुलंदशहर गैंगरेप को लेकर नारा दिया गया है। बहू बेटी के सम्मान में बीजेपी मैदान में इस थीम का, इस थीम को लेकर बीजेपी यहाँ सड़कों पर उतरी हुई नजर आ रही है। सभी जिला मुख्यालयों पर प्रदर्शन हो रहा है। झांसी कार्य समिति में ये फैसला लिया गया था। दो दिवसीय झांसी में कार्य समिति बैठक हुई थी और उसके अंदर ये फैसला लिया गया था बुलंदशहर गैंगरेप को लेकर किस तरह से रणनीति तय करनी है, आगे किस तरह से यहाँ पर मामले को आगे बढ़ाना है। बीजेपी ने पूरा फैसला लिया। और ज्यादा जानकारी के लिए रुख करते हैं हमारे संवाददाता लखनऊ से मौजूद है लाइव श्रुति गुप्ता बात करने के लिए। श्रुति, किस तरह का अभी जो है माहौल देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर बीजेपी की तरफ से मोर्चा खोल दिया गया है बुलंदशहर गैंगरेप को लेकर?
बिल्कुल बीजेपी इससे पहले भी इस मामले को लेकर सड़कों पर उतर चुकी है। जब दयाशंकर का मामला हुआ था उस समय भी बीजेपी ने ये नारा दिया था कि बेटी के सम्मान में बीजेपी मैदान में। एक बार फिर बीजेपी सड़कों पर उतर आई है, लेकिन इस बार मुद्दा है बुलंदशहर का। हमारे साथ में महानगर अध्यक्ष मुकेश शर्मा जी हैं। मुकेश जी, क्या प्रारूप रहेगा इस पूरे प्रदर्शन का, कहाँ से निकलेंगे और क्या कहाँ तक जाके ज्ञापन देंगे, क्या कुछ प्रारूप रहेगा?
जब से समाजवादी party सत्ता में आई है और जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था लगातार ध्वस्त होती चली जा रही है और महिलाओं पे जो इतने अपराध लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। 2012 में जब समाजवादी party सत्ता में आई थी, महिलाओं पे बलात्कार की घटना लगभग 1350 थी और आज 2014 में 2015 के बाद 3650 बलात्कार की घटनाएँ हो चुकी हैं। इस प्रकार से पूरे उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था पूरी तरह से ध्वस्त हो चुकी है। माँ बेटियाँ आज कहीं भी कोई महिला सुरक्षित नहीं है। अभी बुलंदशहर में जो हाईवे पे घटना हुई और जिस प्रकार से एक घिनौनी हरकत वहाँ पे माँ बेटी के साथ हुई,
bjp कैसे bjp कैसे प्रदर्शन कर रही है, क्या विरोध, कैसे आवाज उठा रही है?
इसी बुलंदशहर की घटना के विरोध में भारतीय जनता party ने निर्णय लिया है कि जनता की इस लड़ाई को सड़कों पे उतरेगी और आज हम लोग यहाँ से एकत्रित होकर कलेक्ट्रेट पे मार्च करते हुए, विरोध करते हुए और इस जनता की लड़ाई को आगे बढ़ाते हुए जब तक समाजवादी party को हम सत्ता से नहीं उखाड़ फेंक देंगे, हम चैन से बैठने वाले नहीं हैं।
बिल्कुल, प्रदेश सरकार के खिलाफ ये हल्ला बोल है, क्योंकि लगातार एक के बाद एक इस तरह की घटनाएं हो रही हैं और सरकार कोई कड़ा स्टेप नहीं उठा रही है। तमाम महिलाएं भी आप अगर तस्वीरों में देखेंगे यहाँ हमारे साथ हैं जो अपनी आवाज बुलंद करने के लिए यहाँ सड़कों पर उतरी हैं।
जी।
आप बताइए कि एक के बाद एक लगातार महिलाओं के साथ ये आपराधिक घटनाएं हो रही हैं, लेकिन क्या मान रही हैं कि अब वाकई में महिलाओं को सड़कों पर आना होगा खुल के?
बोलिए। हाँ, महिलाओं को यहाँ पर बिल्कुल सुरक्षा नहीं है और उत्तर प्रदेश की goverement इस तरह से सुरक्षा बिल्कुल नहीं कर पा रही। महिलाएं अकेले बाजार में निकल नहीं सकती हैं, चैन चैन उनकी चैन लूट जाती है, कहीं उन, उनकी थाने में जाती हैं एफआईआर लिखाने, उनकी एफआईआर नहीं लिखी जाती है और इस तरह की कितनी घटनाएं होती हैं, उनका एक बार नहीं बार बार कोर्ट से लेके कचहरी से लेके।
आप बताइए, आप बताइए कि लगातार इस तरह की घटनाएं महिलाओं पर हो रही हैं, क्या मान रही हैं वाकई में महिलाओं का सड़क पर निकलना मुश्किल हो रहा है और सरकार कोई कदम नहीं उठा रही है?
जी, सरकार कोई कदम नहीं उठा रही है। महिलाओं को बाहर निकालना बहुत ही कठिन काम हो गया है। महिलाएं बिल्कुल सुरक्षित नहीं है और इस सरकार को उखाड़ के फेंक देना है।
तो बिल्कुल ये आवाज उन महिलाओं की है जो लगातार एक के बाद इस तरह की घटनाओं से परेशान हो गई थी। लिहाजा अब ये फैसला लिया गया है कि सड़कों पर उतरकर सरकार के खिलाफ विरोध दर्ज कराया जाएगा और इसी कड़ी में आज bjp का ये बेटी बचाओ को लेकर ये प्रदर्शन है।
जी।
सड़कों पर उतरी है bjp और कलेक्ट्रेट पर जाएगी और वहां अपना ज्ञापन देगी।
श्रुति, ठीक है, यहाँ पर bjp जो महिला कार्यकर्ता है वो यहाँ पर मोर्चा संभाले हुए हैं। तस्वीरों के जरिए भी हम देख रहे हैं सरकार को बर्खास्त करने की मांग की जा रही है। आपसे यहाँ पर जानना चाहेंगे कि आप महिलाओं से पूछे क्या उनके पास कोई एजेंडा है कि अगर bjp सत्ता में आती है तो महिलाओं की हिफाजत कैसे करेगी वो?
बिल्कुल मुकेश जी, उन्हीं से हम ये चाहेंगे इस सवाल का जवाब। मुकेश जी, क्या मान रहे हैं कि जो लगातार इस तरह की घटनाएं हो रही हैं, bjp एक के बाद एक आवाज भी उठा रही है, अगर आने वाले उत्तर प्रदेश के चुनाव में bjp सत्ता में आती है तो क्या ये एक अहम एजेंडा रहेगा bjp के मैनिफेस्टो में, bjp का चुनाव में जो उतरेगी bjp उसको लेकर?
निश्चित रूप से कानून व्यवस्था किसी भी सरकार के लिए बहुत बड़ा एजेंडा होता है और जब जब पूर्व में भारतीय जनता party की सरकारें रही हैं, चाहे कल्याण सिंह जी के नेतृत्व में और राजनाथ जी के नेतृत्व में, कानून व्यवस्था उत्तर प्रदेश में हमेशा दुरुस्त रही है। आज इसी कारण आज उत्तर प्रदेश की जनता भारतीय जनता party के शासनकाल को याद कर रही है और इस जनता भी पूरी तरह आश्वस्त है कि भारतीय जनता party के सुरक्षित हाथों में उत्तर प्रदेश की बागडोर देनी है। और कानून व्यवस्था को लेकर भारतीय जनता party लगातार समाजवादी party जब से सत्ता में आई है और पूर्व में जब बसपा की भी सरकारें नहीं, पिछले चौदह वर्षों में उत्तर प्रदेश की पूरी बदहाली हो चुकी है और इसी को लेकर भारतीय जनता party लगातार सड़कों पर संघर्ष करती रहती है। पूर्व में जो भी घटनाएं आपराधिक किस्म की हुई कानून व्यवस्था को लेकर, अभी भारतीय जनता party ने 24 थानों में लखनऊ में और पूरे उत्तर प्रदेश के सभी थानों पर प्रदर्शन का कार्यक्रम आयोजित किया था, सभी थानों पर घेराव का कार्यक्रम किया था। और आज फिर ये बुलंदशहर पे जो हाईवे पे घटना हुई है, जहां माँ बेटी के साथ बलात्कार हुआ, ऐसी घिनौनी घटना हुई और वो पुलिस संरक्षण के लिए 100 नंबर डायल करते रहे, पुलिस की कोई खबर नहीं थी, सब किसी की कोई खबर नहीं थी। इस सब चीज़ों के विरोध में और उसके ऊपर समाजवादी party के एक वरिष्ठ नेता का बयान आ जाता है कि बुलंदशहर की घटना को एक राजनीतिक षड्यंत्र बताते हैं। इसके रूप ये कहने के बाद वास्तव में आज उत्तर प्रदेश की जनता पूरी तरह नाराज है इस विषय को लेकर।
बिल्कुल, इस तरह की घटनाओं पर राजनीति कितनी सही है ये अपने आप में सवाल खड़े कर रहा है, क्योंकि एक के बाद इस तरह की घटनाओं पर बयानबाजी होती है लेकिन कोई कड़े कदम नहीं उठाए जाते हैं। आप बताइए, आज सड़कों पर निकल रही हैं बेटियों के सम्मान को लेकर, आप खुद महिला हैं, किस तरह से जनता में क्या संदेश देना चाहेंगी आप?
जनता में हम यही संदेश देना चाहेंगे कि सपा की सरकार को हटाइए और भारतीय जनता party की सरकार को लाइए, तभी यहाँ पे जो है महिलाओं की सुरक्षा हो सकती है।
चलिए श्रुति, बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी देने के लिए यहाँ पर।